नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Class 10th की Geography के chapter 2 में आपका स्वागत है। Chapter 2 का पार्ट 1 मैं अपलोड कर चुका हूँ, दूसरे पार्ट पे आते हैं। यहाँ पे कुछ स्टैटिस्टिक्स दे रखे हैं। स्टैटिस्टिक्स क्या बताता है? Over half of India's natural forest are gone, यानी 50% से ज़्यादा इंडिया के फॉरेस्ट जा चुके हैं। 1/3 ऑफ द वेटलैंड्स ड्रेन्ड आउट, लगभग 33% वेटलैंड सूख चुके हैं। 70% वाटर बॉडीज पॉल्यूट हो चुके हैं। 40% मैनग्रोव्स, मैनग्रोव्स पता है ना, कोस्टल इकोसिस्टम और फ्रेश वाटर इकोसिस्टम की बाउंड्री पे, जहां पे समुंदर का खारा पानी और नदियों का फ्रेश पानी मिलके एक ऐसा सिस्टम बनाता है जहां पे फ्रेश वाटर और सलाइन वाटर का मिक्सचर है। यहाँ पे जो वेजिटेशन ग्रो करती है उसको बोला जाता है मैनग्रोव्स। तो लगभग 40% मैनग्रोव्स वाइप आउट हो चुके हैं। उसके बाद आप देखिए लगातार हंटिंग हो रही है, ट्रेड हो रहा है वाइल्ड एनिमल्स का, कॉमर्शियल वैल्यूएबल प्लांट्स का। इसकी वजह से बहुत सी प्लांट स्पेशीज, बहुत सी एनिमल स्पेशीज जो कि हमारे इन्वायरमेंट के लिए इंपॉर्टेंट हैं, वो धीरे-धीरे डिग्रेड हो रही हैं। फिर आप देखिए डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ, इनका तबाह होना केवल एक बायोलॉजिकल इशू नहीं है। बायोलॉजिकल इशू तो है ही, साथ-साथ वो कल्चरल इशू भी है। क्योंकि इन फॉरेस्ट के साथ, इन वाइल्ड लाइफ के साथ वो ट्राइबल्स जो सदियों से यहाँ पे रह रहे हैं, सदियों से कह लीजिए, हजारों साल से कह लीजिए, वो और ज़्यादा मार्जिनलाइज होते जा रहे हैं। आपको पता है ट्राइबल्स इन फॉरेस्ट के बीच में रहा करते थे। अगर आपने NCERT पॉलिटी की वीडियोस में आपने देखी हो तो वहां मैंने आपको बताया था कि कैसे जब जंगल कटा तो जब ठेकेदार आए, ठेकेदार ने वहां पर रहने वाले ट्राइबल्स को उनकी जगहों से निकाल दिया। अभी वो ट्राइबल्स पास के शहरों में जाके नौकरियां ढूंढने लगे, काफ़ी परेशान हुए। तो कहीं ना कहीं उनकी कल्चरल डाइवर्सिटी का नुकसान हुआ। उनका तो नुकसान हुआ ही, साथ साथ देश की कल्चरल डाइवर्सिटी का नुकसान हुआ। क्योंकि ये जो ट्राइबल्स जंगलों के इलाके में रहते हैं, इनका रहन सहन का अपना तरीका होता है, खान पान का अपना तरीका होता है, और वो हमारे देश की रिच कल्चरल डाइवर्सिटी का पार्ट है। आप पेड़ काटोगे, जंगल के जंगल साफ कर दोगे, वहाँ पर रहने वाले ट्राइबल्स को उनकी जगह से हटा दोगे, तो सदियों से जो कल्चर हमारे देश में चला आ रहा है वो हमेशा के लिए गायब हो जाएगा। और जाने ऐसी कितनी कल्चरल डाइवर्सिटीज को हम ऑलरेडी इरेडिकेट कर चुके हैं। और एक और नुकसान है कि ये लोग जो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा मार्जिनलाइज है, इनको आप और इम्पोवरिश कर देते हो और गरीब कर देते हो। ये फॉरेस्ट डिपेंडेंट कम्युनिटीज़ थी जो हमेशा से फॉरेस्ट पे डिपेंडेंट थी, वाइल्ड लाइफ पे डिपेंडेंट थी, अपने खाने के लिए, पान के लिए, आप कह सकते हो मेडिसिन के लिए, कल्चर, स्पिरिचुअलिटी, हर चीज़ में वो फॉरेस्ट और फॉरेस्ट के जंगलों पे डिपेंडेंट थी। और आपने फॉरेस्ट ही साफ कर दिए तो ना पेड़ हैं ना जानवर हैं, ये लोग जाएंगे कहाँ? तो आसपास के शहरों में जाके दिहाड़ी पे मजदूरी करेंगे, क्योंकि उनको और कुछ आता नहीं है।
और भाई गजब का शोषण किया गया इन गरीबों का। और इन गरीबों में भी जो वुमेन है वो सबसे ज्यादा अफेक्टेड थी, क्योंकि आप देखो कि वुमेन के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी थी इन फॉरेस्ट में कि वो फ्यूल को कलेक्ट करेंगी, फॉडर कलेक्ट करेंगी, पानी लेके आएंगी, बाकी सबसिस्टेंस नीड्स हैं जो घर के काम है वो वुमेन करती थी। अब जब ये रिसोर्सेज डिप्लीट हो चुके हैं तो वुमेन की ड्रेजरी और बढ़ जाएगी। तो पहले जहां पे वुमेन रहती थी वहां से पानी थोड़ा दूर था, लेकिन अब वुमेन्स जहां रह रही हैं उनको 2 से 3 किलोमीटर पानी भरने के लिए जाना पड़ता है। तो भैया एक घड़ा सर पे रख के, एक घड़ा एक हाथ में पकड़ के लेके वो 2-3 किलोमीटर चल के जाएंगी, उस घड़े को वापस भर के लाएंगी। 10-10 किलोमीटर इनको चलना पड़ता है पानी भर के लाने के लिए, लकड़ियां लेके आने के लिए। सोचिए 10 किलोमीटर। शहरों में रहने वाले लोग दिन भर काम कर करके 1 किलोमीटर की शाम की वॉक कर लेते हैं ना, तो बोलते हैं कि बहुत जॉगिंग कर ली, बहुत जॉगिंग कर ली। और ये लेडीज 10 किलोमीटर चल के सिर्फ पानी भरने जाती हैं, लकड़ियां लेने जाती हैं और रिसोर्सेज को लेने के लिए जाती हैं। इससे सीरियस हेल्थ प्रॉब्लम हो जाएगी वुमेन को, खासकर उसके साथ साथ वो अपने घर पे अपने बच्चों पे ध्यान नहीं दे पाएंगी। और अगर बच्चा छोटा है तो उसके अपने ही कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। Plus increased hours of work की वजह से अब ह्यूमन बॉडी है, एक ह्यूमन की उसकी खुद की ह्यूमन बॉडी है, अगर उस ह्यूमन बॉडी पे एक लिमिट से ज़्यादा आप कठिन कार्य डालोगे, एक्सक्रूशिएटिंग वर्क डालोगे, तो कहीं ना कहीं बॉडी ब्रेक डाउन कर जाएगी। एक लिमिट से ज़्यादा ह्यूमन बॉडी झेल नहीं चाहती, चाहे वो वुमेन की हो चाहे मेन की हो। तो इससे डिजास्टर्स हेल्थ कॉन्सिक्वेंसेज हैं और सीरियस सोशल इंप्लीकेशंस भी हैं। क्यों है सोशल इंप्लीकेशंस? क्योंकि जब ये लेडीज इस तरीके के काम करती हैं तो जो घर की लड़कियां हैं उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल दी जाती है, खाना बनाओ, तो घर के लड़कों को एक बार को स्कूल भेज दिया जाएगा, लड़कियों को स्कूल नहीं भेजा जाएगा, तो सोशल इनइक्वालिटी आएगी सोसाइटी में, जो कि गलत है। फिर आप देखिए जो हमारा लैंड का डिग्रेडेशन हो रहा है, जो हमारे एनवायरनमेंट का डिग्रेडेशन हो रहा है, उसकी वजह से और बहुत सी चीजें होती हैं। भैया सूखा पड़ जाता है, severe drought, deforestation induced floods. आप बोलोगे कि भैया इन्वायरमेंट के डिग्रेडेशन से सीवियर ड्रॉट कैसे हुआ? तो मान लीजिए किसी एक इलाके में आपने सारे के सारे पेड़ उड़ा दिए। अभी पेड़ों में मैंने एक आपको प्रोसेस बताया था जिसको बोला जाता है ट्रांसपीरेशन। ट्रांसपीरेशन में क्या होता है कि जो पेड़ की पत्तियां होती हैं उन पत्तियों के पोर्स से पानी निकल के हवा में जाता है मॉइस्चर के फॉर्म में, और वही मॉइस्चर बाद में बादल बना के बारिश कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है एक बड़े इलाके में। लेकिन चूंकि पेड़ के पेड़ आपने साफ कर दिए तो ट्रांसपिरेशन बंद हो गया, तो भाई नमी की कमी बंद हो गई, तो भाई ड्रॉट आ सकता है क्योंकि पानी नहीं बरसेगा। यहाँ पे बस आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, उसके न्यूमरस फैसेट्स हैं, बाकी फैसेट्स आप देखना चाहते हैं तो मेरे इन्वायरमेंट की सीरीज के लेक्चर्स देखिए जाके। उसके साथ साथ डिफॉरेस्टेशन इंड्यूस्ड फ्लड्स, अभी ये डिफॉरेस्टेशन इंड्यूस्ड फ्लड्स क्या है? पहले एक बड़े इलाके में पेड़ थे, अभी उन पेड़ों के थ्रू जब पानी बह के जाता था तो वो जो पेड़ की जड़ें होती थी ना, वो पानी के फ्लो को अरेस्ट कर लेती थी, पानी के फ्लो को रोक लेती थी, ग्राउंड वाटर के एक्वीफायर्स को उसी पानी से रिचार्ज कर देती थी। अभी पेड़ नहीं है तो बहते हुए पानी को रोकने के लिए कोई नहीं है, अरेस्ट करने के लिए कोई नहीं है, तो वो पानी जो पहले पेड़ों के रूट्स की वजह से स्लो हो जाता था, अब वो पूरी फोर्स से बहेगा, और जब वो फोर्स से बहेगा तो क्या लेके आएगा? फ्लड्स। और इन फ्लड्स में सबसे ज्यादा हिट किसको करेगा, सबसे ज्यादा इफेक्ट किस पे आएगा? गरीब पे। तो इन सब चीजों से पोवर्टी एसोसिएटेड है। तो इन्वायरमेंटल डिस्ट्रक्शन होगा तो सबसे पहले वो किसको हिट करेगा? पुअर को हिट करेगा, तो पुअर की पोवर्टी और बढ़ा देगा। फिर इसके साथ हम ये भी देख रहे हैं कि जो फॉरेस्ट है और वाइल्ड लाइफ है वो quality of life and environment के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। तो कहीं ना कहीं अगर वाइल्ड लाइफ डिस्ट्रॉय हो रही, एनवायरनमेंट डिस्ट्रॉय हो रहा है, तो क्वालिटी ऑफ लाइफ डिस्ट्रॉय हो रही, इसलिए साउंड फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन स्ट्रेटजीज की बहुत जरूरत है। अभी बात करते हैं conservation of forest and wildlife in India की। क्या लिखा है यहाँ पे? Conservation in the background of rapid decline in wildlife population and forestry has become essential. भैया इतनी तेजी से वाइल्ड लाइफ का पॉल्यूशन पॉपुलेशन घट रही है, फॉरेस्ट्री में नुकसान हो रहा है, तो इसका कंजर्वेशन करना जरूरी है। बट कंजर्वेशन करें तो कैसे करें? कंजर्वेशन करता क्या है? जो हमारे लाइफ सपोर्ट सिस्टम्स हैं उनकी इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी को मेंटेन करता है, प्रिजर्व करता है। हमारे लाइफ सपोर्ट सिस्टम्स क्या हैं? वो पानी जो हम पीते हैं, वो हवा जिसमें हम सांस लेते हैं, वो सॉइल, वो मिट्टी जहां वो पौधे उगाए जाते हैं जिन पौधों को हम खा के जिंदा रहते हैं, या उन पौधों को जानवर खाएंगे और जानवर को खा के हम जिंदा रहेंगे। तो भैया आसपास की जो हमारी इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी है उसको जितना अच्छा आप मेंटेन करोगे उतना अच्छा हमारी हवा, पानी, सॉइल स्वच्छ रहेगा। ये हमारे लाइफ सपोर्ट सिस्टम में हमारे जीने के लिए इनका सही होना बहुत ज़रूरी है। फिर कंजर्वेशन से हम अपनी genetic diversity of plants and animals को बचा सकते हैं। अगर अनचेक्ड एक्सप्लॉयटेशन होगा तो प्लांट बहुत जल्दी थ्रेटेंड हो जाएंगे, एनिमल्स बहुत जल्दी थ्रेटेंड हो जाएंगे। पहले की वीडियो में, इससे शायद पहले वाली वीडियो में मैंने आपको अलग-अलग जो कैटेगरीज हैं आपकी थ्रेटेंड होने की, International Union for Conservation of Nature के हिसाब से वो मैंने पिछली वीडियो में बताई थी आपको। आप हो सके तो अपने नोट्स में इनकॉर्पोरेट कर लीजिएगा, नहीं कर रहे हैं तो बार-बार उसको रिवाइज करते रहिए ताकि चीज़ें आपको याद रहें। अगर हम एग्रीकल्चर की बात करें तो अभी भी हम बहुत सी ट्रेडिशनल क्रॉप वैरायटीज़ पे डिपेंडेंट हैं, तो कहीं ना कहीं उन ट्रेडिशनल क्रॉप वैरायटीज़ को बचाने की ज़रूरत है। एक लिमिट से ज़्यादा क्रॉस ब्रीडिंग के थ्रू आई हुई क्रॉप वैरायटीज़, जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू आई हुई क्रॉप वैरायटीज़ को यूज़ करने की ज़रूरत है नहीं। फिशरीज़ की बात करें तो हमारा फिशरीज सेक्टर भी एक्वेटिक बायोडाइवर्सिटी पे डिपेंडेंट है। तो अगर हम फिश कैच कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं उस फिश कैच को मेंटेन करना और कंजर्व करना जरूरी है, जो कि अनसस्टेनेबल तरीके से अगर हम फिश कैच करते चले जाएंगे तो एक दिन हमको फिश कैच मिलना ही बंद हो जाएगा।
तो जब हमारे देश में देखा गया कि भैया जो वाइल्ड लाइफ है वो बहुत तेजी से उड़ती जा रही है, तो जो कंजर्वेशनिस्ट थे उन्होंने डिमांड करना शुरू किया नाइनटीन सिक्सटीज़ में और नाइनटीन सेवेंटीज़ में बहुत बड़ी डिमांड सामने आएगी कि भैया हमारे एनवायरनमेंट को बचाने की ज़रूरत है, वाइल्ड लाइफ को, प्लांट लाइफ को बचाने की ज़रूरत है। तो जब गवर्नमेंट पे प्रेशर पड़ा तो गवर्नमेंट एक national wildlife protection programme लेके आई जिसका नाम था Indian wildlife protection act of 1972, जहां पे हैबिटेट्स को प्रोटेक्ट करने की बात की गई, ऑल इंडिया लिस्ट बनाई गई प्रोटेक्टेड स्पेशीज को, उसको पब्लिश किया गया। और इसका प्रोग्राम का मेन एम क्या था? प्रोग्राम का मेन एम था कि भैया जो इंडेंजर्ड स्पेशीज हैं, जिनकी कुछ हद तक रिमेनिंग पॉपुलेशन बची है, उनको लीगल प्रोटेक्शन दी जाए, उनके खिलाफ हंटिंग बैन हो, उनके हैबिटेट को बचाया जाए, उनमें ट्रेड को रिस्ट्रिक्ट किया जाए ताकि हम उनको रिवाइव कर सकें, वो हमेशा के लिए एक्सटिंक्ट ना हो जाए। और इसके अंदर आप देखोगे सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट्स ने बहुत से नेशनल पार्क्स बनाए, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज बनाई, ठीक है ना। सेंट्रल गवर्नमेंट ने और भी बहुत से प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए इनको बचाने के लिए, जैसे कि फॉर एग्जांपल सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्पेसिफिक जानवर वाइज भी प्रोजेक्ट को लॉन्च किया। टाइगर की बात की जाए तो Project Tiger लॉन्च किया गया, वन हाउंड राइनोसेरोस के लिए, कश्मीरी स्टैग हंगुल के लिए, तीन तरीके के क्रोकोडाइल्स हैं, fresh water crocodile, salt water crocodile, gharial इनके लिए, एशियाटिक लॉयन के लिए, फिर Indian elephant, black buck chinkara, the great Indian bustard, snow leopard, इन सबको पार्शियल या फुल लीगल प्रोटेक्शन दी गई है हंटिंग और ट्रेड के अगेंस्ट थ्रू आउट इंडिया। दोस्तों यहाँ पे अभी हमने नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सुना, अभी आगे दो और चीजें आएंगी, रिजर्व फॉरेस्ट और प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट। अगर आप इनके बारे में जानना चाहते हो तो आप यूट्यूब में सर्च मारो रिजर्व फॉरेस्ट मेरे नाम के साथ या नेशनल पार्क मेरे नाम के साथ, तो ये पहली वीडियो आपको दिख जाएगी, national park, wildlife sanctuary, protected and reserve forest. इस वीडियो को जाके देखिए, लमसम पांच महीने पहले मैंने ये वीडियो बनाई थी। आपको यहाँ पे national park, wildlife sanctuary के बीच का फर्क, रिजर्व फॉरेस्ट क्या होते हैं, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट क्या होते हैं, कम्युनिटी रिजर्व क्या होते हैं, कंजर्वेशन रिजर्व क्या होते हैं, सब पता चल जाएगा। यहीं पे नीचे आपको Project Tiger की वीडियो नजर आ रही है, Project Tiger 1973। तो अगर आपको Project Tiger के बारे में जानना है, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी किस तरीके से काम करती है इसलिए जानना है, तो Project Tiger 1973 वाली वीडियो देख सकते हैं। आप Project Tiger 1973 टाइप मार दीजिए गूगल में मेरे नाम के, सॉरी यूट्यूब में मेरे नाम के साथ, आपको वीडियो मिल जाएगी। अब आ जाते हैं Project Tiger पे। यहाँ पे बेसिक इंफॉर्मेशन ले लेते हैं। तो भैया tiger is one of the key wildlife species faunal web में, जो कि फॉनल वेब में यानी कि एनिमल की जो फूड चेन होती है उसमें सबसे एपेक्स पे होता है टाइगर। 1973 में जो अथॉरिटीज थी उनको रियलाइज हुआ कि भाई टाइगर की पॉपुलेशन इंडिया में बहुत तेजी से कम हो रही है।
भैया सौ सालों में टाइगर की पॉपुलेशन पचपन हजार से कम होकर एक हजार आठ सौ सत्ताईस पे आ गई। इतनी तेजी से टाइगर की पॉपुलेशन क्यों कम हुई? तो भैया उनका पोचिंग हो रही थी, शिकार हो रहा था, हैबिटेट उनका श्रिंक हो रहा था, तो एग्रीकल्चर के लिए आप जंगल साफ कर रहे हो, इंडस्ट्रीज बनाने के लिए आप जंगल साफ कर रहे हो, माइनिंग के लिए आप जंगल साफ कर रहे हो, तो अब शेरों की जाने की जगह नहीं बचेगी, तो ऑटोमेटिकली वो खत्म होने पड़ेंगे। प्रे बेस्ड स्पेशीज, वो जिन जानवरों को खा रहे हैं उनकी पॉपुलेशन खत्म हो रही है, ह्यूमन पॉपुलेशन बढ़ रही है, तो कहीं ना कहीं ह्यूमन वर्सेस एनिमल कॉन्फ्लिक्ट बढ़ रहा है, और ह्यूमन अपने इनहैंस्ड इंटेलिजेंस की वजह से एनिमल पॉपुलेशन को तो एलिमिनेट कर ही देगा। तो ये बहुत सी वजहें थी जिसकी वजह से टाइगर की पॉपुलेशन बहुत तेजी से गिर रही थी। फिर जो टाइगर की स्किन है उसको दुनिया भर में ट्रेड किया जाता है इलीगली, उसकी बोन से कुछ ट्रेडिशनल दवाइयां बनती हैं। इसलिए आप देखोगे बहुत सी एशियन कंट्रीज में जो टाइगर पॉपुलेशन है that was on the verge of extinction. India और नेपाल ऐसी दो कंट्रीज थी जहां के हैबिटेट में दुनिया के two by third of the tiger survive कर रहे थे। तो कहीं ना कहीं इंडिया और नेपाल दो ऐसी कंट्रीज बन जाएंगी जिसको पोचर्स टारगेट करेंगे, जहां पे वो इलीगल हंटिंग करेंगे टाइगर्स की। इन सब चीजों को रोकने के लिए एक बहुत ही पब्लिसाइज्ड वाइल्ड लाइफ कैंपेन शुरू किया गया और दुनिया भर में इसको पब्लिसाइज किया गया, जिसका नाम है Project Tiger. 1973 में लॉन्च किया गया और इसको सिर्फ इंडियन अथॉरिटी से मदद नहीं मिली, इसको दुनिया भर की अथॉरिटी से मदद मिली। क्योंकि दुनिया भर के देश ये समझ रहे थे कि कम से कम इंडिया में तो टाइगर की पॉपुलेशन बची रहे, कि कल की डेट में हमारे देश में अगर टाइगर रीलोकेट करने होंगे तो इंडियन गवर्नमेंट से बात करके हमारे देश में टाइगर को रीलोकेट कर लेंगे। टाइगर कंजर्वेशन को आप देखिए कि देखिए has been viewed not only as an effort to save an endangered species, but with equal importance as a means to preserving biotypes of sizable magnitude. सिर्फ आप टाइगर कंजर्वेशन को इस तरीके से मत देखिए दोस्तों कि आप एक इंडेंजर्ड स्पेशीज को बचा रहे हो, आप कहीं ना कहीं जो कॉम्प्लेक्स फूड चेन होती है एनिमल्स की, उस फूड चेन को बचाने की कोशिश कर रहे हो। क्योंकि अगर टाइगर्स एलिमिनेट होते हैं तो टाइगर जिस जानवर को खाता है ना, उस जानवर की पॉपुलेशन बढ़ने लगेगी। और जो फूड चेन होती है ना, वो एक कॉम्प्लेक्स इंटर रिलेशनशिप होती है जिसमें किसी भी लेवल पे अगर कुछ डिस्टर्बेंस आता है तो वो डिस्टर्बेंस बाकी दोनों लेवल पे पहुंच जाएगा, जो कि सही नहीं है। तो कहीं ना कहीं अलग-अलग मैग्नीट्यूड के अलग-अलग साइज के जो बायोटाइप्स हैं, जो बायो एनिमल्स हैं, उनको प्रिजर्व करने की जरूरत है हर लेवल पे, ना कि केवल टाइगर के लेवल पे। तो टाइगर को आप प्रिजर्व करोगे तो बाकी भी ऑटोमेटिकली बैलेंस में आने लगेंगे। अगर बात की जाए टाइगर रिजर्व्स की इंडिया में कौन-कौन सी जगह पे टाइगर्स पाए जाते हैं, तो Corbett national park in Uttarakhand, Sundarban national park in West Bengal, Bandhavgarh national park in Madhya Pradesh, Sariska wildlife sanctuary in Rajasthan, Manas tiger reserve in Assam, Periyar tiger reserve in Kerala. ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टाइगर रिजर्व है इंडिया में।
अभी के लिए देखा जाए तो जो कंजर्वेशन प्रोजेक्ट्स हैं वो बायोडाइवर्सिटी पे काम कर रहे हैं। पहले क्या था कि जो कंजर्वेशन प्रोजेक्ट शुरू किए गए थे वो बहुत साइलोज में शुरू किए गए थे, यानी किसी एक जानवर को बचाने के लिए शुरू कर दिए गए, किसी एक पर्टिकुलर प्लांट स्पेशीज को बचाने के लिए शुरू कर दिए गए। अब जो कंजर्वेशन मेजर शुरू किए जाते हैं वो ओवरऑल बायोडाइवर्सिटी को बचाने के लिए शुरू कर जाते हैं, जिसमें जानवर और प्लांट्स दोनों शामिल हैं। इसलिए इंटेंसिव कंजर्वेशन मेजर्स को इंक्लूड किया जाता है। अब तो कई इंसेक्ट्स के लिए भी कंजर्वेशन प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं, जैसे कि वाइल्ड लाइफ एक्ट ऑफ 1980 और 96 में सेवरल हंड्रेड बटरफ्लाइज, मॉथ्स, बीटल्स और ड्रैगन फ्लाई को भी ऐड किया गया था प्रोटेक्टेड स्पीशीज में। यहाँ पे राइनोसेरोस दिख रहा है आपको काजीरंगा नेशनल पार्क में, यहाँ डियर नजर आ रहे हैं। 1991 में पहली बार प्लांट्स को जोड़ा गया इस वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट की, मतलब वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट की प्रोटेक्टेड लिस्ट में। फिर बात की जाए types and distribution of forest and wildlife resources. देखिए भैया, अगर हमको अपने वास्ट फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज को बचाना है तो ये हमारे लिए एक बड़ा टास्क है। क्यों बड़ा टास्क है? क्योंकि उनको रेगुलेट करने के लिए जिस जिस इलाके में वो पाए जाते हैं उनको रेगुलेट करना पड़ेगा। अभी हमारे देश का जो बहुत मेजर फॉरेस्ट का हिस्सा है जहां पे हमारे वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज मिलते हैं, इनको गवर्नमेंट मैनेज करती है थ्रू फॉरेस्ट डिपार्टमेंट। यहाँ तीन तरीके की चीजें आ रही हैं, एक रिजर्व फॉरेस्ट, एक प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट और एक आ रहा है यहाँ पे कौन, अनक्लास्ड फॉरेस्ट। अब भैया देखो यहाँ पे जो रिजर्व फॉरेस्ट और प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट बता रखा है ना, बहुत ही बेसिक डेफिनेशन बता रखी है। अगर रिजर्व फॉरेस्ट और प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट के बारे में जानना है तो जैसा कि पहले मैंने आपको बताया, रिजर्व फॉरेस्ट को मेरे नाम के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, आपको ये वीडियो मिल जाएगी। प्रोटेक्टेड एरियाज इन इंडिया, यहाँ पे रिजर्व फॉरेस्ट और प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट दोनों के बारे में मैंने एग्जैक्ट क्राइटेरियाज बताए हैं, क्या मतलब होता है इनका। फिलहाल के लिए देखते हैं एनसीईआरटी में क्या लिखा है। इंडिया का more than half of the forest land has been declared as reserve forest. Reserve forest को बहुत वैल्यूएबल माना जाता है as far as the conservation of forest and wildlife resources are concerned. देखिए बोल बच्चन टाइप की डेफिनेशन है, अभी के लिए सुन लीजिए। आगे प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट, हमारे देश का ऑलमोस्ट वन थर्ड इलाका प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट की कैटेगरी में आता है, जिसको फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट बोल रखा है। प्रोटेक्टेड क्यों? क्योंकि इसको फर्दर डिप्लीशन से बचाना है। अब ये बोल बच्चन डेफिनेशन से रिजर्व फॉरेस्ट और प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट के बीच के फर्क को समझना है, जो वीडियो मैंने अभी बताई इसको देखिए जाके। यहाँ कुछ आर्टिकल छपे न्यूज़पेपर में घड़ियाल के कंजर्वेशन को लेके। फिर यहाँ बात की जा रही अनक्लास्ड फॉरेस्ट की, तो अनक्लास्ड फॉरेस्ट वो फॉरेस्ट होते हैं, वो वेस्टलैंड्स होते हैं जो गवर्नमेंट को भी बिलोंग करते हैं और कभी-कभी प्राइवेट इंडिविजुअल्स और कम्युनिटीज को भी बिलोंग करते हैं। तो रिजर्व्ड एंड प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट को कभी-कभी परमानेंट फॉरेस्ट एस्टेट भी कहा जाता है। इन परमानेंट फॉरेस्ट एस्टेट्स का प्रयोग टिम्बर को यूज करने के, टिम्बर को मतलब यूज करने के लिए पेड़ काट करके टिम्बर लाना और दूसरे फॉरेस्ट प्रोड्यूस के लिए भी इनको यूज किया जाता है। आप देखोगे Madhya Pradesh has the largest area in under permanent forest. तो मध्य प्रदेश में अगर 100% फॉरेस्ट है तो इसका 75% of the total forest area permanent forest, और परमानेंट फॉरेस्ट में रिजर्व फॉरेस्ट और प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट आते हैं। Jammu and Kashmir, Andhra Pradesh, Uttarakhand, Kerala, Tamil Nadu, West Bengal, Maharashtra, they have the largest percentage of reserve forest of its total forest area, whereas Bihar, Haryana, Punjab, Himachal Pradesh, Odisha and Rajasthan have a bulk of it, it under protected forest. ये कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, बस याद रहे तो ठीक है, नहीं याद रहे तो भी चलेगा। नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स की बात कर लीजिए, पार्ट्स ऑफ गुजरात की बात कर लीजिए, तो इनका एक बहुत बड़ा इलाका अनक्लास्ड फॉरेस्ट है, मैनेज्ड बाय लोकल कम्युनिटीज। चूंकि हमको कहीं नहीं पता, कहीं ना कहीं ये पता है कि जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं वहां पे कम्युनिटी ओनरशिप वाला सिद्धांत बहुत ज्यादा चलता है। फिर बात की जाए कम्युनिटी और कंजर्वेशन की। देखिए कंजर्वेशन स्ट्रेटजीज इंडिया में कोई नई चीज नहीं है। हमें पता है कि इंडिया में बहुत सी ट्रेडिशनल कम्युनिटीज पाई जाती हैं, ओके, और ये ट्रेडिशनल कम्युनिटीज हमारे हैबिटाट्स को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रही हैं। इनफैक्ट बहुत सारे गवर्नमेंट ऑफिशियल्स भी हैबिटाट को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। कहीं ना कहीं इन कम्युनिटीज को पता है कि जो हमारी एग्जिस्टेंस है वो इन फॉरेस्ट पे डिपेंडेंट है, तो वो पूरी कोशिश करते हैं इन फॉरेस्ट को बचाने की। जैसे कि यहाँ बात की जाए सरिस्का टाइगर रिजर्व राजस्थान की, तो यहाँ पे विलेजर्स ने लड़ाई लड़ी ताकि जो माइनिंग की बात की गई थी सरिस्का टाइगर रिजर्व में, इसको रोका जा सके। बहुत सी जगहों पे विलेजर्स ने खुद इनिशिएटिव लिया है अपने हैबिटाट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, उन्होंने वहां से पेड़ कम काटे, जो गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट था उनके इलाकों में उसको रोकने की कोशिश की। जैसे अलवर डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान के 5 विलेजेस में 1200 हेक्टेयर्स ऑफ फॉरेस्ट को डिक्लेयर कर दिया गया भैरव देव दकाव सोनचुरी, यानी कि इन्होंने अपना भगवान इनको डिक्लेयर कर दिया और अपने खुद के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस लगा दिए जिनमें साफ-साफ ये लिखा है कि इस जगह पे किसी भी तरीके की हंटिंग नहीं हो सकती, किसी भी तरीके की वाइल्ड लाइफ को नहीं मारा जा सकता, किसी भी तरीके का आउटसाइड इंक्रोचमेंट नहीं होगा। तो इस तरीके से कम्युनिटीज ने खुद इनिशिएटिव लिया है अपने फॉरेस्ट को और इकोलॉजी को बचाने के लिए। फिर बात करते हैं sacred groves, a wealth of diverse and rare species. देखिए सैक्रेड ग्रोव्स क्या है। हमारे देश में खासकर ट्राइबल इलाकों में नेचर वर्शिप एक एज ओल्ड प्रैक्टिस है। जो ट्राइबल का बिलीफ है कि वो जिन फॉरेस्ट में रहते हैं वही फॉरेस्ट उनके देवी देवता है, और उन फॉरेस्ट को, उस नेचर को बचाना इन ट्राइबल्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये ट्राइबल्स इसको अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझते हैं। तो ऐसे बहुत सेवरल वर्जिन फॉरेस्ट को मेंटेन किया गया। सेवरल वर्जिन फॉरेस्ट मतलब ऐसे फॉरेस्ट जहां पे आउटसाइड इंटरफेरेंस ना के बराबर है, उनको एक्सप्लॉइट नहीं किया गया, वहां पे रहने वाले लोगों ने उनको बचा के रखा गया।
वो अपने प्रिस्टीन फॉर्म में कंजर्व्ड हैं। इनको बोला जाता है सैक्रेड ग्रोव्स, यानी forest of gods and goddesses, देवी देवताओं के फॉरेस्ट। इनफैक्ट ट्राइबल्स के लिए तो ये ही उनके देवी देवता है। तो ये वो पैचेस ऑफ फॉरेस्ट है, या फिर लार्ज फॉरेस्ट के वो छोटे-छोटे हिस्से हैं जो बिल्कुल भी अनटच्ड हैं लोकल पीपल के, यहाँ कोई भी नहीं जाता, टूरिस्ट को भी यहाँ पे अलाउ नहीं किया जाता। कुछ जगहों पे जाते हैं टूरिस्ट, बिल्कुल भी गंदगी करना अलाउड नहीं है, किसी भी तरीके का आउटसाइड इंटरफेरेंस बंद है। इवन कई जगहों पे तो लोग जाके पेड़ की टहनियां तक नहीं काटते। कुछ जगहों पे देखा जाता है कि जब इन फॉरेस्ट की जो प्रोडक्ट्स है कभी-कभी गिर जाते हैं इन पेड़ों से, तो उन प्रोडक्ट्स को भी कुछ लोग नहीं उठाते हैं, हालांकि कुछ जगहों पे उनको इस्तेमाल कर लिया जाता है। तो हमारे सोसाइटी में आपको ऐसे बहुत से एग्जाम्पल दिख जाएंगे जहां पे पेड़ों की पूजा होती है, बहुत ही आम है। आप देखोगे दोस्तों मुंडास और संथल्स हैं छोटा नागपुर रीजन में, वो महुआ पेड़ की पूजा करते हैं जिसको बसिया लाटिफोलिया भी कहा जाता है, कदम्बा की पूजा करते हैं जिसको एंथोसेफलस कदम्बा भी कहा जाता है। फिर tribals of Odisha and Bihar ये टैमरिंड की पूजा करते हैं जिसको टैमरिंडस इंडिका कहा जाता है, मैंगो की पूजा करते हैं जिसको मैंगीफेरा इंडिका कहा जाता है, वेडिंग्स के दौरान इनकी पूजा की जाती है। पीपल और बनियन ट्रीज की पूजा तो भैया हिंदू धर्म में वैसे ही की जाती, आपने अपने घर में अपनी सिस्टर्स को या माता जी को करते हुए देखा होगा। तो इंडियन सोसाइटीज में बहुत से कल्चर्स आते हैं और हर कल्चर के अपने सेट ऑफ ट्रेडिशनल मेथड्स हैं जहां पे वो नेचर को कंजर्व करते हैं, उसके क्रिएशंस को कंजर्व करते हैं। तो आपने देखा होगा स्प्रिंग्स यानी माउंटेन्स में कभी-कभी छोटी-छोटी धारा निकलती हैं, माउंटेन पीक्स को, प्लांट्स को, एनिमल्स को भगवान की तरह पूजा जाता है। किसी-किसी टेम्पल्स में आपको बहुत से बंदर दिख जाएंगे, लॉयन टेल्ड मकाऊ लंगूर्स दिख जाएंगे। उन लंगूर्स को उस टेम्पल का पार्ट माना जाता है और कहीं ना कहीं उनको भगवान का शागिर्द माना जाता है, तो लोग उनको परेशान नहीं करते, उनको चढ़ावा देते हैं। बहुत से ऐसे टेम्पल्स के एग्जाम्पल आपको इंडिया भर में देखने को मिलेंगे। इनफैक्ट इंडिया ही नहीं, आप फ्लाइट पकड़ के बाली चले जाओ, बाली में भी आपको ऐसे बहुत से टेम्पल्स देखने को मिलेंगे, दुनिया भर में देखने को मिलेंगे। फिर बिश्नोई विलेज ऑफ राजस्थान में चले जाइए तो वहां पे herds of black buck, chinkara, nilgai, peacocks दिख जाएंगे। ये कम्युनिटी के इंटीग्रल पार्ट है और कोई भी इनको डिस्टर्ब नहीं करता है। फिर Chipko मूवमेंट जो कि लॉन्च हुआ था हिमालयाज में, उसका मतलब क्या था कि भाई पेड़ों को जब मैसिव स्केल पे काटा जा रहा था तो लोग इन पेड़ों को हक करके खड़े हो गए, तो अगर पेड़ काटोगे तो हमको काट दो। तो इस तरीके से लोगों ने कई इलाकों में डिफॉरेस्टेशन के खिलाफ लड़ाई चढ़ी गई है। कम्युनिटी अफॉरेस्टेशन किया गया है, यानी कि कम्युनिटीज ने मिलके एक बड़े स्केल पे पेड़ों को लगाया है ताकि इंडिजीनियस स्पीशीज को बचाया जा सके। ट्रेडिशनल कंजर्वेशन मेथड्स को प्रमोट करने की बात की जाती है। बहुत से फार्मर्स और सिटीजन्स ग्रुप यहाँ पे एक्टिव हैं, जैसे बीज बचाओ आंदोलन टेहरी में, नवदनिया, ये सब अवेलेबल है, ठीक है।
इन सब जो भी इनिशिएटिव्स हैं, इससे हमको ये पता चला है कि हमारे जो ट्रेडिशनल क्रॉप प्रोडक्शन मेथड्स हैं, जिसमें बिना किसी सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स के हमारे ट्रेडिशनल सीड्स के साथ हम अच्छी क्रॉप्स को उगा सकते हैं, अगर उसको प्रॉपर तरीके से उगाया जाए तो। फिर इंडिया में बहुत से जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट के प्रोग्राम चलाए गए, जिसमें लोकल कम्युनिटीज को इन्वॉल्व किया गया है डिग्रेडेड फॉरेस्ट के मैनेजमेंट और रेस्टोरेशन के लिए। इस तरीके का ही एक प्रोग्राम 1988 से उड़ीसा में चल रहा है, ठीक है ना। उड़ीसा में जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट शुरू हुआ था 1988 में, तब से ये प्रोग्राम उड़ीसा में चालू है। जेएफएम किस पे डिपेंड करता है? On the formation of local village institutions that undertake protection activities mostly on degraded forest land managed by the forest department. तो जेएफएम में क्या होता है, कम्युनिटी पे लोकल लेवल पे लोकल इंस्टीट्यूशंस बना दिए जाते हैं। ये इंस्टीट्यूशंस मिलके डिग्रेडेड फॉरेस्ट लैंड को प्रमोट करते हैं, बचाने की कोशिश करते हैं अपनी प्रोटेक्शन एक्टिविटीज के थ्रू। तो आप देख सकते हो दोस्तों, कहीं ना कहीं अगर एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन को रोकना है और एनवायरनमेंट को फिर से रिकंस्ट्रक्ट करना है, रिवाइव करना है, तो लोकल कम्युनिटी के इन्वॉल्वमेंट के बिना इसको कर पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। लोकल कम्युनिटी को नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट में आपको इन्वॉल्व करना ही पड़ेगा, डिसीजन मेकिंग में भी उनको इन्वॉल्व करेगा, करना पड़ेगा, डिसीजन के एग्जीक्यूशन में भी इनको इन्वॉल्व करना पड़ेगा, ताकि जो कुछ भी प्रोसेस हो रहा हो वो पीपल सेंट्रिक हो, एनवायरमेंटल फ्रेंडली हो और इकोनॉमिकली रिवॉर्डिंग हो। यहाँ पे ट्रीज की तारीफ कर रखी गौतम बुद्धा जी ने, आप इसको पढ़ सकते हैं, बहुत सिंपल सा स्टेटमेंट है। तो यहाँ पे मैं अपने लेक्चर को खत्म करता हूँ। आई होप आपको सीखने को मिला होगा दोस्तों। गुड बाय। प्लीज इन वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा।